हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. पिछले वीडियो में हमने आप लोगों को ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन नहीं बताया हुआ था, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे, तो आज हम लेके आए हैं आप लोग को ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ फाइल इसका मिल जाएगा, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे बीए पार्ट वन semester second का पॉलिटी। पॉलिटी पढ़ेंगे बच्चों, और उसका objective type question, objective type question हम लोग आज पढ़ेंगे। बहुत सारे बच्चे कमेंट किए हुए थे, तो आज लेके आए हैं आप लोग को इस, इस <clears throat> ये वीडियो हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का। तो आज सारा ऑब्जेक्टिव हम आप लोग को करा देंगे, ध्यान से देखते रहिए। और प्रत्येक एग्जाम में part one, part two, part third, प्रत्येक एग्जाम में अब तो ऑब्जेक्टिव टाइप कंपलसरी है, वो तो पूछता ही पूछता है, तो इसलिए ध्यान से देखिएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन, इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आप लोग कैसे करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं, वीडियो में बने रहिए, देखते रहिए लास्ट तक। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों, यूनिट फर्स्ट का, यूनिट फर्स्ट का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन इस टाइप से आए तो कैसे हम करेंगे। देखिए, राजनीति विज्ञान शक्ति का विज्ञान है, किसने कहा है? राजनीति विज्ञान जो है यह शक्ति का विज्ञान है, किसने कहा है? फर्स्ट नंबर ऑप्शन क्या है? अ मैकावे, बी लीकॉक, स रॉबसन और द क्या होगा? कैटलिन। तो फर्स्ट नंबर ऑप्शन क्या होगा? कैटलिन। कैटलिन जो है वो राजनीति विज्ञान के शक्ति का विज्ञान कहे हुए हैं, ठीक है। क्या कहे हुए हैं कि राजनीति विज्ञान जो है वो शक्ति का विज्ञान है, ठीक है। तो राजनीति, सेकेंड नंबर देखिए क्वेश्चन, राजनीति विज्ञान राज्य का अध्ययन है, यह किसका कथन है? राजनीति विज्ञान जो है यह राज्य का कथन है, यह किसका कथन है? तो यह जो है अ number Garner, B number Laski, C number Gandhi और द नंबर नेहरू। तो किसका कथन है बच्चों? देखिए गवर्नर। राजनीति विज्ञान जो है राज्य का अध्ययन, यह किसका कथन है? गवर्नर का कथन है, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, थर्ड नंबर क्या है? राज्य की उत्पत्ति जीवन के लिए है ही है। राज्य की उत्पत्ति जो है जीवन के लिए है तथा सदजीवन के लिए उसका अस्तित्व बना हुआ है, यह कथन किसका है? यह कथन जो है किसका है बोला गया है, ठीक है। तो अ नंबर जो है अरस्तु, ब नंबर गैटिल, स नंबर लॉस्की और द नंबर रूसो। तो किसका कथन है बताइए, बताइए किसका कथन है बच्चों? अरस्तु। अरस्तु जो है यह इनका कथन है कि राज्य की उत्पत्ति और जीवन के लिए है, यह सदजीवन का विकास किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर नंबर क्वेश्चन बच्चों।
फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? राजनीति विज्ञान जो है वो केवल सरकार का अध्ययन के रूप में परिभाषित करने वाला विचारक कौन है? फिर से देखिए, रिपीट करते हैं। राजनीति विज्ञान को केवल सरकार का अध्ययन के रूप में परिभाषित करने वाला विचारक कौन है? अ नंबर गवर्नर, ब नंबर लीकॉक, स नंबर डिमॉक और द नंबर लॉस्की। कौन होगा बच्चों बताइए, कौन होगा? लीकॉक। लीकॉक जो है राजनीति विज्ञान के जो है केवल सरकार का अध्ययन के रूप में परिभाषित किए हैं। कौन बच्चों? लीकॉक। फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या कह रहा है। राजनीति विज्ञान का आरंभ तथा अंत राज्य के साथ होता है। राजनीति विज्ञान का आरंभ और अंत किसके साथ होता है? राज्य के साथ होता है। यह परिभाषा किसकी है? यह परिभाषा जो है किसकी है? अ नंबर गवर्नर, ब नंबर मैकावेर, स नंबर डहल और द नंबर मैरियम। बताइए, बताइए क्या होगा? राजनीति विज्ञान का आरंभ जो है और अंत राज्य के साथ होता है, यह किसका कथन है बताइए? अ नंबर जो है गवर्नर, गवर्नर का कथन है यह। ठीक है बच्चों, सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन राजनीति विज्ञान को राज्य से संबंधित शास्त्र नहीं मानता है? राज्य से संबंधित शास्त्र नहीं मानता है। अ नंबर गैरिस, ब नंबर ईस्टन, स नंबर ब्लंटशली और द नंबर एक्टन। बताइए क्या होगा, बताइए क्या होगा? ईस्टन। ईस्टन जो है वो राजनीति विज्ञान को राज्य से संबंधित विज्ञान जो है नहीं मानते हैं। ठीक है, ईस्टन। ठीक है, सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए बच्चों, इसी तरह आप सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? सीले राजनीति विज्ञान को निम्नांकित, सीले जो है राजनीति विज्ञान को निम्नांकित से संबंधित शास्त्र मानता है। राजनीति विज्ञान को जो है सीले निम्नांकित से संबंधित क्या मानता है? शास्त्र मानता है। राज्य से, व्यक्ति से, कि स नंबर सरकार से, कि द नंबर संयुक्त राष्ट्र संघ से। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो बच्चों ये हो जाएगा स नंबर संयुक्त सरकार से। राजनीति विज्ञान जो है निम्नांकित संबंधित शास्त्र मानता है, सरकार से मानता है। सरकार के द्वारा ही ना राजनीति विज्ञान की स्टार्टिंग होती है। देखिए एट नंबर क्या कर रहा है बच्चों, राजनीति विज्ञान राज्य तथा सरकार से संबंधित शास्त्र है, यह परिभाषा किसकी है? यह परिभाषा जो है किसकी दी गई है? ठीक है, अब अम्पदराय, गिल क्राइस्ट, गवर्नर, गेटल। बताइए क्या होगा, क्या होगा?
गिल क्राइस्ट। गिल क्राइस्ट जो है वो राजनीति विज्ञान तथा सरकार के जो है संबंधित शास्त्र बोले हुए हैं। यह परिभाषा जो है गिल क्राइस्ट की है। देखिए नाइन नंबर देखिए बच्चों, निम्नलिखित तर्कों में से कौन राजनीति विज्ञान की वैज्ञानिकता के समर्थन में है? निम्नलिखित तर्कों में से कौन जो है राजनीति विज्ञान की वैज्ञानिकता के समर्थन में है? मतैक्य का अभाव, ब नंबर क्रमबद्ध अध्ययन, स नंबर परीक्षण संभव नहीं, द नंबर कार्य तथा कारण के बीच संबंध का अभाव। बता सकते हैं क्या होगा? नाइन नंबर, निम्नलिखित तर्कों में कौन राजनीति विज्ञान के जो है प्रवर्तक रहे हुए हैं? बताइए क्या होगा? क्रमबद्ध अध्ययन। क्रमबद्ध अध्ययन जो है वही वैज्ञानिक के समर्थन में वो बोले हुए थे। टेन नंबर, राजनीति विज्ञान का संबंध राज्य तथा उसके साधन सरकार से है, यह किसने, यह किसने कहा है? बताइए। गिलक्राइस्ट, डिमॉक, गार्नर, गेटल। बताइए क्या होगा, कौन बोले हुए हैं? राजनीति विज्ञान का संबंध राज्य तथा उनके साधन सरकार से जो है, है, यह कौन बोले हुए हैं बच्चों बताइए? डिमॉक। डिमॉक जो है वो उनके कथन जो है कहा है, यह संबंध जो है उनके सरकार से है, डिमॉक बोले हुए हैं। ओके बच्चों, देखते हैं अगला क्वेश्चन इलेवन नंबर क्या कह रहा है। इलेवन नंबर क्वेश्चन, राजनीति शास्त्र, राजनीति शास्त्र जो है राज्य तथा उसकी दशाओं, राज्य तथा उसकी दशाओं, किधर उसके दशाओं से संबंधित, अनिवार्य दशाओं से संबंधित है, यह किसने कहा है? दे राजनीति विज्ञान जो है <clears throat> राज्य तथा उसके विकास के लिए अनिवार्य दशाओं से संबंधित है, यह किसने कहा है? एक्टन, गैरिस, कॉर्नर, पोलक। बताइए क्या होगा, कौन बोला है बताइए? एक्टन। एक्टन जो है ये बोले हुए हैं कि अनिवार्य दशाओं से संबंधित है राजनीति शास्त्र। ठीक है, ट्वेल्व नंबर देखिए, किसने कहा है कि राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित है? राजनीति विज्ञान जो है सरकार से संबंधित है। गवर्नर, गैटिल, लॉर्ड एक्टन, लिकॉक। बताइए क्या होगा बच्चों, बता सकते हैं? लिकॉक। लिकॉक जो है ये बोले हुए हैं कि राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित विज्ञान है। ओके बच्चों, तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। द पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक का नाम है। द पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? हॉब्स, प्लेटो, अरस्तु, मैकियावेली। क्या नाम है? हॉब्स, प्लेटो, अरस्तु और मैकियावेली। तो बताइए क्या नाम है बच्चों?
थर्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं आप लोग। अरस्तु जो है द पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक हैं। द पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक जो हैं कौन है? अरस्तु हैं। ठीक है बच्चों, तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? फोर्टीन नंबर, राजनीति विज्ञान का शक्ति, शासन व सत्ता से संबंध है, यह कथन किसका है? यह कथन किसका <coughs> है? ठीक है, लॉर्स, लॉसबेल, कैप्लॉन, रॉबर्ट डहल और आमंड व पावेल। बताइए, राजनीति विज्ञान जो है शक्ति का विज्ञान है, यह किसने कहा है? बताइए। जो है रॉबर्ट डहल जो है ये बोले हुए हैं। रॉबर्ट डहल जो है ये बोले हुए हैं, क्या बोले हुए हैं कि राजनीति विज्ञान जो है शासन और शक्ति का संबंध है, यह कथन रॉबर्ट डहल का है। ठीक है बच्चों, तो देखिए यहाँ राजनीति विज्ञान को केवल, राजनीति विज्ञान को केवल राज्य के अध्ययन के रूप में परिभाषित करने वाला विचारक है कौन? गवर्नर, सीले, डिमॉक, पॉल जेनेट। बताइए क्या होगा, क्या होगा बच्चों? गवर्नर जो है ये राजनीति विज्ञान को केवल राज्य के अध्ययन के रूप में परिभाषित करने वाले विचारक हैं। कौन? गवर्नर। ठीक है बच्चों, देखिए सिक्सटीन नंबर, ग्रंथ रिपब्लिक के लेखक कौन है? ग्रंथ रिपब्लिक के लेखक जो हैं वो कौन है, बता सकते हैं? लॉस्की, बेंथम, हीगल, प्लेटो। देखिए ये ऑल यूनिवर्सिटी में काम करेगा, आगरा यूनिवर्सिटी हो या कोई भी यूनिवर्सिटी हो, सभी यूनिवर्सिटी के लिए कंपलसरी है। ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन, तो आप लोग ध्यान दीजिए और देखते रहिए। क्या है, ग्रंथ रिपब्लिक के लेखक कौन है? कौन बता सकता है बच्चों, कोई बताएगा? प्लेटो। प्लेटो जो है ये जो है क्या है, ग्रंथ रिपब्लिक के लेखक हैं Plato. Human nature in politics किसकी रचना है? ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स जो है यह किसकी रचना है? Graham Wallas, Leo, Walter Weishaupt और लॉस्की। तो ग्राहम वैलेस जो है यह ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स की रचना है। ठीक है, यूनिट सेकेंड में देखते हैं बच्चों, यूनिट सेकेंड में, यूनिट सेकेंड में आ जाते हैं कि क्या कह रहा है। राजनीति शास्त्र के संबंध, राजनीति शास्त्र के संबंध में आधुनिक दृष्टिकोण के प्रवर्तक विद्वान हैं और गवर्नर और गेटल, लिकॉक और सीले, और कैटलिन और लॉसवेल, लॉस्की और हरमन हेलर। बताइए क्या होगा, बता सकते हैं कोई? बैटलिन और लॉसवेल जो है ये जो है क्या हुए हैं?
कैटलिन और लॉसवेल जो है ये राजनीति शास्त्र के संबंध में आधुनिक दृष्टिकोण के प्रवर्तक विद्वान रहे हैं। कैटलिन और लॉसवेल, कैटलिन और लॉसवेल जो है ये राजनीति दर्शन के प्रवर्तक विद्वान हैं। व्यवहारवाद के प्रमुख प्रतिपादक का नाम बताइए। व्यवहारवाद के प्रमुख प्रतिपादक कौन है, इनका नाम बताना है। Harold, Harold Lasswell, Harold Lasswell जो है ये व्यवहारवाद के प्रमुख प्रतिपादक के नाम हैं। व्यवहारवादी उपागम के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। व्यवहारवादी उपागम के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। <clears throat> देखिए, सरकार का, राजनीतिक संस्थाओं के आदर्श रूप का, राजनीतिक संस्थाओं के ऐतिहासिक स्वरूप का और राजनीतिक व्यवहार के प्रभावी एवं प्रभाव स्वरूप का। ठीक है, बता सकते हैं क्या होगा कि राजनीतिक व्यवहार के प्रभावी एवं प्रभाव स्वरूप का जो है व्यवहारवादी उपागम के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। व्यवहारवादी उपागम के अंतर्गत क्या अध्ययन किया जाता है? राजनीति उपागम, व्यवहारवादी उपागम के अंतर्गत ये अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन बताइए बच्चों, व्यवहारवाद की सीमाओं का विवेचन जो है किया है। व्यवहारवाद की सीमाओं का, ठीक है, व्यवहारवाद की जो सीमाएँ हैं उनका विवेचन किए हैं। कौन किए हैं? Robert A Dahl, Catlin, Pro Sibley और डेविड ईस्टन। बताइए क्या होगा? प्रोसिबली, प्रोसिबली जो है वो व्यवहारवाद की सीमाओं का विवेचन किए हुए हैं। फाइव नंबर देखिए, फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है बच्चों? राजनीति विज्ञान की ऐतिहासिक, राजनीति विज्ञान की ऐतिहासिक उपागम के प्रमुख प्रतिपादक हैं। राजनीति विज्ञान की ऐतिहासिक उपागम के प्रमुख प्रतिपादक जो हैं कौन है? अ नंबर हॉब्स और लॉक, ठीक है, ब नंबर लॉसवेल और डेविड ईस्टन, और स नंबर सीले और फ्रीमैन, और द नंबर अरस्तु एकी विनाश, अरस्तु एकी विनाश। तो इसका राजनीति विज्ञान के ऐतिहासिक उपागम के जो प्रतिपादक हैं वो कौन है बच्चों? तो सीले और फ्रीमैन, यही उपागम के प्रमुख प्रतिपादक हैं, सीले और फ्रीमैन। नेक्स्ट देखिए आगे सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों? <coughs> देखिए ध्यान दीजिए, आदर्शवादी उपागम को अमूर्त निगमन किसने कहा है? आदर्शवादी उपागम को जो है अमूर्त निगमन का संज्ञा जो है कौन दिया हुआ है, ये बताना है हम लोग को। ठीक है, लॉस्की, प्लेटो, सीले, मिल। बताइए, मिले, मिल जो है ये जो है।
आदर्शवादी उपागम को अमूर्त निगमन की संज्ञा दिए हुए हैं, ठीक है। व्यवहारवाद का सार तत्व है, व्यवहारवाद का सार तत्व है क्या? कठोर पद्धति, परिकल्पना, पर्यवेक्षण, विश्लेषण। क्या होगा बताइए? व्यवहारवाद का सार तत्व जो है क्या है बताइए? पर्यवेक्षण। पर्यवेक्षण जो है ये व्यवहारवाद का सार तत्व है, ठीक है। अस्पष्ट होने से गलत होना अच्छा है, अस्पष्ट होने से गलत होना अच्छा है, यह विचारधारा है। यह विचारधारा किसकी है? उग्रवादियों की, उदारवादियों की, व्यवहारवादियों की, उत्तर व्यवहारवादियों की। आप लोगों ने लॉन्ग टाइप आंसर और शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन पढ़ा होगा तो आप लोग आंसर आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। उन्हीं सबसे ये सब आंसर हैं, ऑब्जेक्टिव कंपलसरी है, इसलिए जो है बताइए क्या होगा? अस्पष्ट होने से गलत होना अच्छा है, यह किसका कथन है? उग्रवादियों का कि उदारवादियों का कि व्यवहारवादियों का कि उत्तर व्यवहारवादियों का? बताइए, व्यवहारवादियों का यह कथन है, व्यवहारवादियों का यह कथन है कि अस्पष्ट होना गलत होना से अच्छा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हमेशा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आता है, टेंथ में भी है और बीए में भी है। तो ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक हैं Easton, Graham Wallas, Robert Dahl, Almond. बताइए क्या होगा? नाइन नंबर का आंसर क्या होगा? ग्राहम वेलास जो है ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स का जो है पुस्तक के लेखक हैं, बहुत अच्छे लेखक हैं बच्चों। तो टेन नंबर क्वेश्चन देखे हैं, प्लेटो ने अपनी पुस्तक, प्लेटो ने अपनी पुस्तक जो है वो <coughs> द रिपब्लिक में किस अध्ययन उपागम को अपनाया है, ठीक है। तो आदर्शवादी, व्यवहारवादी, ऐतिहासिक, यथार्थवादी। बताइए प्लेटो ने अपनी पुस्तक जो है द रिपब्लिक में किसका अध्ययन किया है? आदर्शवादी, व्यवहारवादी, ऐतिहासिक, यथार्थवादी। तो आदर्शवादी, आदर्शवादी जो है प्लेटो ने अपनी रिपब्लिक पुस्तक में इसका कथन किया हुआ है। समझ में आया बच्चों? तो इलेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर, व्यवहारवाद में बल दिया जाता है, व्यवहारवाद में जो है बल दिया जाता है उपादेयता एवं कृति पर, उपयोगिता पर, तकनीक पर, वैज्ञानिक पद्धति पर। किस पर बल दिया जाता है? व्यवहारवाद में बल दिया जाता है, किस पर बल दिया जाता है बताइए? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। किस पर बल दिया जाता है? उपादेयता एवं कृति पर बल दिया जाता है। व्यवहारवाद में बल दिया जाता है उपादेयता एवं कृति पर। न्यू एस्पेक्ट ऑफ पॉलिटिक्स पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई है?
न्यू एस्पेक्ट पुस्तक की रचना जो है ये किसके द्वारा की गई है? ध्यान दीजिएगा बच्चों, चार्ल्स मेरियम के द्वारा। चार्ल्स मेरियम के द्वारा जो है न्यू एस्पेक्ट्स पॉलिटिक्स की पुस्तक का रचना की गई है। व्यवहारवादी आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? व्यवहारवादी आंदोलन जो है कब प्रारंभ हुआ? यह द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात, द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात जो है व्यवहारवादी आंदोलन का जो है स्टार्टिंग हुआ। ठीक है, वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हमने आपको ऑब्जेक्टिव टाइप इतने क्वेश्चन बता दिए और नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप ही। और इसका पीडीएफ फाइल में जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है, उसको डाउनलोड करके आप लोग पढ़ सकते हैं बहुत आसानी से, अच्छे तरीके से और डिटेल्स में। तो इसलिए जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे जो है उसमें पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके और पढ़िए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले <clears throat> सेक्शन में। तब तक के लिए bye, thanks for watching, thanks for.